नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Ravi पर। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में उत्तराखंड करंट अफेयर्स 2023 की सातवीं क्लास पढ़ने वाले हैं, जिसमें दोस्तों सभी इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन शामिल किए गए हैं। फ्रेंड्स, हम उत्तराखंड के अलावा नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर्स के क्वेश्चन भी इस वीडियो में पढ़ेंगे, जो आपके आने वाले एग्जाम्स में सीधे पूछे जा सकते हैं। तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज के अपने पहले क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि संयुक्त राष्ट्र महासभा के सतहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष साबा कुरैशी किस देश से संबंधित हैं? तो साबा कुरैशी का संबंध दोस्तों हंगरी देश से है। राइट आंसर है ऑप्शन सी। ठीक है, तो हंगरी देश के राजदूत हैं संयुक्त राष्ट्र महासभा में साबा कुरैशी, जिन्हें दोस्तों सतहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया और यह दोस्तों एक साल तक इसकी अध्यक्षता करेंगे। ठीक है, मतलब एक साल के लिए अध्यक्ष बनाया जाता है। इससे पहले दोस्तों छिहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष थे मोहम्मद शाहिद, जो मालदीव के राजदूत थे। अगर आपसे पूछा जाए कि संयुक्त राष्ट्र महासभा को क्या कहते हैं, तो इसे दोस्तों विश्व की लघु संसद कहते हैं, जिसमें वर्तमान में एक सौ तिरानवे देश सदस्य हैं। ठीक है, एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि यूएनओ में इंडिया के स्थायी प्रतिनिधि कौन हैं? तो दोस्तों रुचिरा काम्बोज इसके स्थायी प्रतिनिधि हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन द्वारा पहली बार एविएशन गैस का निर्यात किसे किया गया? सही आंसर है option D Papua New Guinea को। पापुआ न्यू गिनी देश को दोस्तों इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन द्वारा पहली बार एविएशन गैस का निर्यात किया गया। एविएशन फ्यूल क्या होता है? तो एविएशन फ्यूल दोस्तों वह होता है जो आ, पेट्रोलियम का शुद्धतम रूप होता है। ठीक है, और फ्रेंड्स इसका जो यूज होता है तो जैसे एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर और जेट होते हैं तो उसमें इसका उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है कि मौद्रिक नीति समिति का चेयरपर्सन कौन होता है? महत्वपूर्ण प्रश्न रहेगा। तो फ्रेंड्स आरबीआई का गवर्नर मौद्रिक नीति समिति का चेयरपर्सन होता है। जैसे वर्तमान में शक्तिकांत दास आरबीआई के गवर्नर हैं, तो यह दोस्तों मौद्रिक नीति समिति के चेयरपर्सन कहलाएंगे, जो फ्रेंड्स प्रत्येक दो माह में जारी की जाती है। यह एक साल में छह बार जारी की जाती है, तो ये भी याद रखिएगा। चौथा क्वेश्चन है दोस्तों और महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी द्वारा आंध्र प्रदेश की नई राजधानी किसे बनाने की घोषणा की गई है? राइट आंसर है ऑप्शन ए विशाखापट्टनम। विशाखापट्टनम को दोस्तों जगन मोहन रेड्डी के द्वारा आंध्र प्रदेश की नई राजधानी बनाया जाएगा। इससे पहले दोस्तों आंध्र प्रदेश की राजधानी थी अमरावती। ठीक है फ्रेंड्स, दो जून 2014 को आंध्र प्रदेश राज्य से अलग हुआ था तेलंगाना राज्य। ठीक है, इससे पहले आंध्र प्रदेश की राजधानी थी हैदराबाद। ठीक है, और हैदराबाद शहर दोस्तों तेलंगाना राज्य में चला गया, जिस कारण यह राजधानी अब तेलंगाना की राजधानी है।
अगला क्वेश्चन रहेगा, बताइएगा कि हाल ही में उत्तराखंड सरकार द्वारा राजस्व पुलिस व्यवस्था को समाप्त किया गया, यह किस वर्ष लागू की गई थी? तो राजस्व पुलिस व्यवस्था उत्तराखंड में दोस्तों अठारह सौ चौहत्तर में लागू की गई थी और यह कुल इकसठ प्रतिशत क्षेत्र पर लागू की गई थी। तो याद रखिएगा कि उत्तराखंड सरकार द्वारा राजस्व पुलिस व्यवस्था को समाप्त किया गया है जो अठारह सौ चौहत्तर में लागू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड के नए स्वास्थ्य महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर है ऑप्शन सी विनीता शाह, जो कि दोस्तों मूल रूप से पिथौरागढ़ की रहने वाली हैं। इन्हें 1 जनवरी 2023 को स्वास्थ्य महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। इससे पहले दोस्तों उत्तराखंड के स्वास्थ्य महानिदेशक थे शैलजा भट्ट। ठीक है, तो राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी। सातवां क्वेश्चन है दोस्तों कि उत्तराखंड सरकार द्वारा सराहनीय योगदान देने वाली महिलाओं को तीलू रौतेली पुरस्कार प्रत्येक वर्ष किस दिन दिया जाता है? तो यह पुरस्कार दोस्तों 8 अगस्त को दिया जाता है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो राइट आंसर है ऑप्शन बी, 8 अगस्त को दोस्तों तीलू रौतेली के जन्म दिवस पर यह पुरस्कार दिया जाता है। इनका जन्म हुआ था 8 अगस्त 1661 में। ठीक है, इनके पिता का नाम था भूप सिंह और इन्हें ही दोस्तों उत्तरा गढ़वाल की झांसी की रानी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तीलू रौतेली पुरस्कार पाने वाली महिलाओं को अब इक्कीस हजार रुपये से बढ़ाकर कितनी धनराशि दी जाएगी? तो फ्रेंड्स इस पुरस्कार की धनराशि बढ़ाई गई है। पहले इक्कीस हज़ार रुपये दिए जाते थे और वर्तमान में दोस्तों इसे इकतीस हज़ार रुपये किया गया है। तो राइट आंसर है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने पंतनगर औद्योगिक क्षेत्र का नाम किस व्यक्ति के नाम पर रखने की घोषणा की है? राइट आंसर है ऑप्शन बी नारायण दत्त तिवारी। नारायण दत्त तिवारी जिन्हें दोस्तों उत्तराखंड का विकास पुरुष बोला जाता है, इन्हीं के नाम पर पंतनगर औद्योगिक क्षेत्र का नाम रखा जाएगा। ठीक है, बात करें कि नारायण दत्त तिवारी, तो यह दोस्तों नैनीताल के रहने वाले हैं। इनका जन्म हुआ था 1925 में बलूटी गांव में। ठीक है, और यह दोस्तों उत्तर प्रदेश के 3 बार मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। ठीक है, और फ्रेंड्स अगर आपसे पूछा जाए कि उत्तराखंड में वह मुख्यमंत्री जिसने पूर्ण कार्यकाल किया, पूर्ण कार्यकाल किया, तो फ्रेंड्स वह थे एन डी तिवारी, जो 2002 से 2007 तक उत्तराखंड के मुख्यमंत्री के पद पर रहे थे। ठीक है, और फ्रेंड्स यह आंध्र प्रदेश के राज्यपाल भी रह चुके हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य की पुलिस ने ऑपरेशन मर्यादा शुरू किया है? राइट आंसर है ऑप्शन ए उत्तराखंड। उत्तराखंड की राज्य पुलिस ने ऑपरेशन मर्यादा को शुरू किया है। ऑपरेशन मर्यादा क्या है दोस्तों? तो यह है पर्यटन स्थलों की मर्यादा को बनाए रखने के लिए उत्तराखंड पुलिस ने विशेष अभियान शुरू किया है, जिसे दोस्तों ऑपरेशन मर्यादा नाम दिया गया। ऑपरेशन मर्यादा के तहत उत्तराखंड पुलिस पर्यटन स्थलों पर जो हुड़दंग करने वाले व्यक्ति होते हैं तो उस पर सख्ती से बर्ताव करेगी। ठीक है, तो याद रखिएगा कि उत्तराखंड की पुलिस ने ऑपरेशन मर्यादा शुरू किया है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, राज्य के किस स्थान पर देश का पहला कवक पार्क बनाया गया है? तो राइट आंसर है ऑप्शन बी मुनस्यारी। पिथौरागढ़ के मुनस्यारी में दोस्तों देश का पहला कवक पार्क बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूर्यधार झील का लोकार्पण 29 नवंबर 2020 को तत्काल मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत द्वारा कहाँ किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन बी डोईवाला देहरादून में। ठीक है, तो याद रखिएगा कि सूर्यधार झील कहाँ पर स्थित है? तो यह दोस्तों डोईवाला देहरादून में स्थित है, जिसका लोकार्पण त्रिवेंद्र सिंह रावत के द्वारा 29 नवंबर 2020 को किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी द्वारा मुख्यमंत्री आंचल अमृत योजना को पुनः कब शुरू किया? सही आंसर है ऑप्शन बी 28 अक्टूबर 2021 को। 28 अक्टूबर 2021 को दोस्तों मुख्यमंत्री आंचल अमृत योजना को पुनः शुरू किया मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने। ठीक है, और फ्रेंड्स यह जो योजना शुरू की गई थी पहले तो 7 मार्च 2019 को शुरू की गई थी। अगला क्वेश्चन है कि खतलिंग पर्यटन मेला उत्तराखंड के उत्तराखंड में कहाँ आयोजित किया जाता है? तो खतलिंग पर्यटन मेला दोस्तों उत्तराखंड के टिहरी जनपद में आयोजित किया जाता है। राइट आंसर है ऑप्शन डी। ठीक है, और खतलिंग ग्लेशियर भी दोस्तों टिहरी में ही स्थित है, जहां से भिलंगना नदी का उद्गम होता है। पंद्रहवा क्वेश्चन है कि उत्तराखंड के किस जनपद में राज्य का पहला ट्यूलिप गार्डन बनाया गया है? तो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी पिथौरागढ़ में। ठीक है, तो पिथौरागढ़ में दोस्तों उत्तराखंड का पहला ट्यूलिप गार्डन बनाया गया है। ठीक है, तो दोस्तों ये थे आज के हमारे पंद्रह इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन जो सभी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आज का आपका सवाल रहेगा कि नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? छः, सात, आठ या पाँच। ठीक है, तो कमेंट करके आपको इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। साथ में बताइएगा कि आज की क्लास आपको कैसी लगी। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा और आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you so much for watching, जय हिंद।